ओके, कल तक हम लोगों ने जहां जहां तक पढ़ा, एक बार मैं उसको रिकॉल करा देता हूँ ना। कल हम लोगों ने कुंभक स्टार्ट किया था। सबसे पहले सूर्यभेदी देखी थी, उज्जाई देखी थी, शीतकारी, फिर शीतली, फिर भस्त्रिका, यहाँ तक देख लिया था। आज हम लोग भ्रामरी से स्टार्ट करेंगे और जो क्वेश्चन मैंने कवर किए ना, ये भस्त्रिका तक के थे। इसके पहले जितने भी आसन थे, कुंभक थे, षटकर्म थे, यहाँ तक के क्वेश्चन को मैंने कवर किया। आगे चलते हैं भ्रामरी के लिए। भ्रामरी के लिए क्या बोला गया है इसको पढ़ते देखिए। वेगाद ना, वेग से, वेगाद घोषम पूरकम, तो पूरक करना है, कैसे करना है? वेग से। और किसके प्रकार? भृंगनादम, क्या बोला? भ्रमर के समान है ना, वेग से आपको क्या करना है? भृंगनादम, मेल भवरा जो होता है ना, उसके समान क्या करना है आपको? पूरक करना है, श्वास लेना है। और फिर क्या करना है? भृंगिनादम, फीमेल भवरे के समान क्या करना है? उसको रेचक कर देना है। कैसे? मंद मंदम, धीरे धीरे फीमेल भवरा के समान उसको रेचन कर देना है। और योगिंद्राना मेव अभ्यास ना, इस प्रकार जब योगी अभ्यास करता है तो क्या होता है? चिते जाता का चिदानंद लीला। तो मैं क्वेश्चन क्या दूंगा कि चिदानंद लीला किस कुंभक से संबंधित है, तो ये आपको पता होना चाहिए। मैं आपको, आपको ऑप्शन ऐसे ही दूंगा, भ्रामरी, मूर्छा, प्लावनी, भस्त्रिका। तो ध्यान रखिएगा ना, चिदानंद लीला जो आपकी चित्त जो है उसमें आनंद लीला की उत्पत्ति होती है, तो किससे होती है? भ्रामरी से होती है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, तो ऐसे आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा। आनंद लीला, भ्रामरी, एक ही इसमें। बाकी पूरक भृंगनादम मेल भवरा, रेचक भृंगीनादम फीमेल भवरा की तरह करना है। उतना स्पेसिफिक यहाँ पे बताया नहीं गया, बट ये आप याद रखना। अब मूर्छा, मूर्छा के लिए क्या बोला है देखिए, पूरकांते, राइट, पूरक के अंत में, और पूरक के अंत में ही, पूरकांते में ही हम लोग जालंधर बंद भी लगाते हैं, ध्यान रखिएगा ना, जालंधर बंद पूरकांते, पूरक के अंत में। और मूर्छा भी क्या बोला गया? पूरकांते, ध्यान रखिएगा। तो पूरकांते गाढ़ तरम बदवा जालंधरम सने ना, वही बोल दिया यहाँ पे। क्या करना है आपको? जालंधर बंद लगाना है। कैसे लगाना है? पूरक कर लेने के बाद, पूरक कर लिए फिर जालंधर बंद ना, क्योंकि पूरकांते ही तो जालंधर बंद लगती है। और फिर रेचयन मूर्छा नाख्यम, फिर धीरे धीरे उसको क्या करना है? रेचन कर देना है, और जिससे आपके अंदर मूर्छा आने लग जाएगी ना हल्का, जब बहुत देर आप पूरक करके जालंधर बंद लगाते हैं ना, उसके बाद आप रेचन करने के लिए कहा गया है, जिससे आपके अंदर हल्की हल्की मूर्छा ना, बेहोशी वाली स्थिति उत्पन्न होगी। और इसी मूर्छा का फल क्या बोला गया? सुख प्रदा। तो मैं कल या भविष्य में कैसे क्वेश्चन दूंगा? इधर दूंगा आनंद लीला, इधर दूंगा सुख प्रदा, इधर दूंगा कुंडलनी जागरण, और इधर दूंगा कैसे? भ्रामरी, मूर्छा, भस्त्रिका, ऐसे क्वेश्चन दूंगा ना, मैच the following. तो जहां जाइए ये एक ही एक ही लाभ बताया गया, तो ध्यान रखिएगा, भ्रामरी में चिदानंद लीला था और यहाँ पे सुख प्रदा बताया गया है। मूर्छा। अब आगे बढ़ते हैं, प्लावनी। प्लावनी के लिए क्या बोला गया है?
अंत प्रवर्तितोदराम मारुत पूरितोदर। तो पहले क्या करना है, अंत पूरा अंदर क्या करना है, वायु को पेट में ना उदरादि उदर में क्या करना है, मारुतो पूरा पेट को वायु से भर लेना है ना, पूरी तो उदर पूरी तरीके से पूरक कर लेना है, पेट को भर लेना है। और फिर क्या करना है, पस पयस्य ना, आगे क्या बोला गया, पयस्य गधे अपि सुखात पल्व पत्रे पदम पत्रवत। और इस प्रकार जब आप क्या करते हैं, पेट को भर लेते हो, किसकी आ, वायु से पेट को जब भर लेते हैं पूरी तरह, तो आप क्या कर, आपका शरीर कैसा हो जाता है, प्लव पत्रे पद्म पत्रवत। तो यहाँ पे जैसे कमल तैरते रहता है ना पानी में, उसी तरीके से अथाह मतलब बहुत ज्यादा गहरे पानी में भी जो है ना आपका जो शरीर होता है वो भी कमल के पत्र के समान ही बहुत आसानी से तैरता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि किस कुंभक का फल बताया गया है कि साधक अथाह जल में भी कमल पत्र के समान सरलता से तैरता है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, मूर्छा या भ्रामरी नहीं होगा, यहाँ पे प्लावनी होगी आपकी ना, प्लावनी याद रखनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे चलते हैं, ओके। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दी गई है, इसको आप ध्यान से सुनिए। पहले क्या बोला देखिए, प्राणायाम त्रिविधा प्रोक्ता रेचक पूरक कुंभके। तो प्राणायाम के तीन अंग बोल दिए गए ना, तीन अंग क्या क्या हो गए, पूरक, रेचक, कुंभक। लेकिन अगर आपको कुंभक के प्रकार बोल दे, ध्यान से सुनिए, प्राणायाम के अंग बोला जाए कितने हैं, यहाँ लिख देता हूं ना, प्राणायाम के अंग कितने हैं, तीन है। और कुंभक कितने प्रकार का है, तो दो है। अब ये तीन कौन है, तो ये पूरक, रेचक और कुंभक। और कुंभक दो प्रकार का कौन कौन सा है, एक सहित और एक केवल। ये बात बहुत गूढ़ है, इसको ध्यान रखिए। मैं फिर से एक बार बता देता हूं, ध्यान से सुनिए। अगर प्राणायाम बोला जाए तो प्राणायाम के अंग तीन कहे गए, पूरक, रेचक, कुंभक, ये तीन हो गया। अगर कुंभक पूछा जाए कितने हैं या कुंभक के प्रकार कितने हैं, तो कुंभक हमेशा दो प्रकार का होगा, एक सहित होगा और एक केवल होगा। और यहां से आप ये अंदाजा लगा लो कि जो सहित होगा, जो सहित कुंभक होगा, वो सारे के सारे प्राणायाम के अंतर्गत आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि सहित वाले में पूरक, रेचक, कुंभक तो होता ही है, लेकिन केवल में क्या होता है, वही बात जो मैंने आपको दूसरे लेक्चर में बताई थी, चले वातम चलम चितम, जब आपका ब्रीथ स्पॉन्टेनियसली रुक जाए, बिना प्रयास के रुक जाए, तो जो कुंभक घटित होगी उसी को केवल कुंभक बोलेंगे। तो अगर किसी कुंभक में रेचक पूरक कुंभक होगा तो उसको प्राणायाम बोलेंगे, राइट। और अगर केवल कुंभक, केवल ब्रीथ रुक गई तो वो कुंभक हो जाएगा कैसा, केवल कुंभक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। तो इसी में क्या बोला गया, प्राणायाम त्रिविधा प्रोक्ता रेचक पूरक कुंभक है और सहित केवल इति कुंभको द्विविधो मत। तो कुंभक दो हो गए, सहित और केवल, प्राणायाम तीन हो गए, रेचक पूरक कुंभक। अगेन मैं आपसे यही पूछूंगा कल ना, प्राणायाम के कितने अंग बोले गए, तो तीन आंसर कीजिएगा, दो मत कीजिएगा। ये कुंभक बोलूं तो आठ, देखिए मैं कल पूछूंगा कि कुंभक कितने प्रकार का है, कुंभक के प्रकार कितने? तो आठ मत बोलना। माइक म्यूट कीजिए। किनका माइक अनम्यूट है? गणेश जी, माइक म्यूट कीजिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब सहित के बारे में क्या बोल दिया गया, जो बात अभी मैंने बताई ना, सहित में क्या होता है, रेचक भी होता है, पूरक भी होता है, और यही हो गया ना, रेचक पूरक कार्य सब है सहित कुंभक, जिसमें रेचक भी हो पूरक भी हो। रेचक पूरक के साथ किसमें होता है, सूर्यभेदी में आपने किया था ना, रेचक किया पूरक, रेचक किया और यथाशक्ति कुंभक किया, फिर आपने रेचक कर दिया ना, यही चीज होता है सहित कुंभक में। तो सहित कुंभक में क्या होगा, पूर, रेचक पूरक और कुंभक भी यहाँ पे कह सकते हैं ना, लेकिन कुंभक कैसा लगा रहे हैं यहाँ पे, केवल कुंभक नहीं है, कुंभक भी हो सकता है यहाँ पे ना सहित वाले में। ओके, अब आगे क्या बोला गया, केवल कुंभक की बात की, तो केवल कुंभक के लिए क्या बोल दिया गया, रेचकम पूरकम मुक्त्वा, रेचक पूरक से मुक्त है, उसके बिना है, और सुखम यद वायु धारणम, और सुख पूर्वक आप वायु को धारण कर रहे हैं ना, मैंने बताया कि जब केवल कुंभक लग जाएगी तो वहां पे कोई हलचल नहीं होती ना, वो बिल्कुल रुक जाती है, आपके प्राण, आपकी श्वास रुक जाती है। और फिर क्या बोला गया, प्राणायामो यमी युक्त स केवल कुंभक, और यही को केवल कुंभक बोल देंगे किसको, जब आपकी प्राण स्वतः रुक जाए। क्या बोल दिया गया, हिंदी में पढ़ लेता हूँ। रेचक पूरक के बिना अपने आप जो वायु का धारण होता है, यहाँ पे मेहनत नहीं करना पड़ रहा है, ये नहीं कि श्वास लगा लिए, पूरक कर लिए, रोक करके रखे हैं, बोल देंगे कि केवल कुंभक, नहीं, वो केवल कुंभक नहीं है, वो सहित कुंभक वाला कुंभक है ना। इसी प्रकार क्या होता है, प्राणायाम को केवल कुंभक कहा जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। अब आगे क्या बोल दिया गया, कुंभके केवलय सिद्धे रेचक पूरक वर्जिते। तो कुंभक, केवल कुंभक किसको बोलेंगे, जिसमें रेचक और पूरक क्या है, वर्जित है। वही बातों को घुमा घुमा करके बोल रहा है। पहले क्या बोल दिया देखिए, यहाँ पे रेचक पूरक के बिना, और यही बात यहाँ पे बोला रेचक पूरक वर्जित है, जिसमें रेचक पूरक नहीं हो रहा है ना, उसी को केवल कुंभक बोल दिए। और मैंने बताया भी था कि जैसे ही केवल कुंभक हो जाएगा तो आपके लिए कुछ भी अप्राप्त वस्तु नहीं रहेगी। वही बात यहाँ बोला ना, न तस्य दुर्लभम किंचित त्रिषु लोकेषु विद्यते, पूरे तीनों लोकों में कुछ भी दुर्लभ नहीं है, सब कुछ उसको मिल जाएगा। क्यों सब कुछ मिल जाएगा, ध्यान से सुनिए। पहली चीज, यहाँ आगे इसी बात को एक्सप्लेन किया जाएगा, उसको मैं पहले ही बता देता हूँ, ध्यान देखिए। जब आपकी केवल कुंभक हो गए ना, केवल कुंभक लग गया, आपकी चित्त रुक गई, चित्त की चंचलता शांत हो गई, और चित्त की चंचलता शांत हो गई, केवल कुंभक लग गई, इसी को तो राजयोग बोला था मैंने, राजयोग। और राजयोग बोलिए या समाधि बोलिए, कैवल्य बोलिए, आ, ये सारी चीजें एक ही है ना, ये सारी मोक्ष बोलिए, मोक्ष भी उस चीज को बहुत हद तक बोला जाता है ना, उसको बोल लीजिए। और उस दौरान क्या स्थिति होती है, अद्वैत भाव, अद्वैत भाव हो जाता है ना उस समय, एक ही चीज होती है, अद्वैत भाव हो जाता है। और जब आपके अंदर अद्वैत भाव हो गया तो फिर आप तो जान गए कि ईशावास्य मिदम सर्वम, ये चीज हो जाएगी ना, आपको पता चल गया कि सभी चीज में ईश्वर का वास है, तो जो कुछ भी मिल रहा है वो ईश्वर की कृपा से ही मिल रहा है। तो जब आपके अंदर ये भावना ही उत्पन्न हो जाएगी तो फिर आपके लिए कुछ प्राप्त वस्तु ही तो नहीं रहेगी। और यही बात तो गीता में कहा गया है ना कि ज्ञानी भक्त मुझे बहुत प्रिय हैं, क्योंकि वो ये चीज जानते हैं कि मैं भगवान से क्या ही मांगू ना, मैं भगवान से क्या ही मांगू। यही बात जब आपके अंदर आ जाती है तो ऐसे व्यक्ति के अंदर बोला जाता है। और ये जरूरी नहीं है कि केवल कुंभक ही लगेगी तो ये बात घटित होगी कि न तस्य दुर्लभम किंचित रेषु न। अगर आप ध्यान योग को सिद्ध कर लिए ना, जो बात कल मैंने बताई थी, अगर आपके अंदर करुणा भावना आ गई ना, तो जब आपके अंदर करुणा भाव आ जाएगी तो ये चीज भी तो उस दौरान हो जाएगी ना कि तीनों लोकों में कुछ भी दुर्लभ नहीं रहेगा। ये बात अलग-अलग उस स्टेज में ना, हायर स्टेज में, ध्यान योग में जाओ, आप राजयोग में जाओ, आप केवल कुंभक में जाओ, तो ये स्थिति स्वतः घटित हो जाती है, सब कुछ उनको प्राप्त हो जाता है ना। इस बात को आप समझ रहे होगे कैसे ये चीज आ, मैं आ, कह रहा हूं ना। आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या बोला गया, सख्त केवल कुंभकेन यथेष्ट वायु धारणात्। और ये मैंने बताया भी था ना, जब आपके केवल कुंभक लग जाएंगी तो आप इच्छा अनुसार यथेष्ट शक्ति ना, जितना मन चाहे उतनी देर क्या कर सकते हो, आप वायु का धारण कर सकते हो, केवल कुंभक तो वही है। और आगे फिर क्या बोला गया, राजयोग पदम चौपी, इसी को बोला ना मैंने कि केवल कुंभक लग गया तो फिर राजयोग बोलिए, उन्मनी बोलिए, मनोमनी बोलिए, सारी एक ही बात है। तो वही बात यहाँ बोल दी गई कि केवल कुंभक से साधक इच्छा अनुसार वायु को धारण करने में सक्षम होकर राजयोग पद भी प्राप्त करता है। इसमें कोई संदेह न, लभते नात्र संशय, इसमें कोई संदेह नहीं है कि उसको राजयोग प्राप्त हो ही जाएगी। केवल कुंभक लगा मतलब समझ जाओ कि अब ऑलमोस्ट वो राजयोग के कगार पे है ना। आगे चलते हैं। अब कुंभकात कुंडली बोधम कुंडली बोधात भवेत बोधतो भवेत ना, तो कुंभक लग गया, मैंने पहले ही बोला था कि केवल कुंभक लग गया। अब क्या होगा कि प्राण का प्रवाह सुषुम्ना में होगा, और जब प्राण का प्रवाह सुषुम्ना में एक बार हो जाएगा तो कुंडलिनी भी ऊपर की ओर गमन करना शुरू कर देती है। वही बोला ना कि कुंभक के अभ्यास से कुंडलिनी जागरण होता है, और कुंडलिनी जागरण से सुषुम्ना नाड़ी मल रहित होती है ना। हालांकि ये नाड़ी शुद्धि के दौरान हो ही जाती है ना, मल रहित पहले ही हो जाती है, जब जैसे ही प्राण का प्रवाह सुषुम्ना में हुआ ना, तो ये प्राण तभी प्रवाह होगा जब मल रहित हुई, और जब ये मल रहित होती है उसके बाद ये कुंडलिनी गमन करती है, और जब ये ऊपर चली जाती है तो हठयोग में सिद्धि प्राप्त होती है। और सिद्धि हठयोग में क्या है, वही तो है, राजयोग की प्राप्ति के लिए ही तो हठयोग का उपदेश दिया गया। तो हठयोग की सिद्धि राजयोग को बोलेंगे ना।
आगे चलते हैं। ओके, अब क्या बोला, हठम विना राजयोग। ये तो आपको पहले ही बता दिया गया था ना कि हठयोग का उद्देश्य ही राजयोग की प्राप्ति। और हठयोग क्यों कर रहे थे? ईड़ा और पिंगला को बैलेंस करने के लिए हठयोग कर रहे थे। ये हम था, सॉरी ये ठम था, ये हम था, इन्हीं दोनों को बैलेंस करने के लिए कर रहे थे। और जब ये बैलेंस हुआ तब जाकर के प्राण सुषुम्ना में गमन किया। और जब तक ये दोनों बैलेंस नहीं होगी, ये ऊपर की ओर जाएगी ही नहीं, और जब ये ऊपर की ओर जाएगी नहीं तो राजयोग कहाँ से मिलेगा, प्राप्ति नहीं होगा। इसलिए हठयोग के बिना राजयोग और राजयोग के बिना हठयोग क्या है, निष्फल है, कभी भी सिद्ध नहीं हो सकता है। वही बात बोला, ना सिद्ध्यति ततो योग मनीष्य पत्ते संभ्यसेत। और जब ये सिद्ध नहीं होगा तो निष्पत्ति, वही बोला ना कि निष्पत्ति अवस्था, और निष्पत्ति अवस्था बोलिए राजयोग बोलिए एक ही बात है ना, तो निष्पत्ति अवस्था की प्राप्ति नहीं हो सकती है तब तक ना। तो वही बात बोला ना, हठयोग के बिना राजयोग, राजयोग के बिना हठयोग की सिद्धि नहीं हो सकती। अतः निष्पत्ति अर्थात राजयोग ना, निष्पत्ति, राजयोग, मनोमनी, उन्मनी, समाधि, सारी एक ही बातें हैं। आगे चलते हैं। अब क्या बोला आगे, कुंभक प्राण रोधांते कुर्यात चित्तम निराश्रयम। तो जब आप क्या हो गई, आप कुंभक लगा करके रोक लिए, केवल कुंभक आप लगा लिए, तो फिर क्या होती है, जो आपकी चित्त रहती है, चित्त का कोई आश्रय नहीं रह जाता ना, वो निराश्रय हो जाता है ना, आश्रय रहित हो जाता है, उसका कोई आश्रय नहीं रहता है। और इसी प्रकार एवं अभ्यास योगे ना, ना जब आप इस प्रकार क्या करते हैं, अभ्यास करते हैं, तो राजयोग पदम व्रजेत, तो फिर जाकर के आपको राजयोग पद की प्राप्ति हो जाती है। ये सारी चीजें इंटर रिलेटेड है ना। जब ईड़ा पिंगला बैलेंस हुई, उसके बाद आपकी प्राण सुषुम्ना में जाएगी, ये जाएगी तो केवल कुंभक लग जाएगी, केवल कुंभक होगी तो कुंडलनी जागरण होगा, और जैसे ही कुंडलनी गमन हो गई तो राजयोग की प्राप्ति हो जाएगी, आपको समाधि हो जाएगी, उन्मनी हो जाएगी, मनोमनी हो जाएगी। आगे इसके आगे पर्यायवाची में देखेंगे। अब देखिए, पहले जो मैंने आपको बताया, अगेन जो मैंने कल बोला ना, मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा तो मैं आपसे पैटर्न सीक्वेंस वाला बोला ना क्वेश्चन, तो मैं आपसे उसका भी सीक्वेंस पूछूंगा नाड़ी शुद्धि के। कल बताया था ना मैंने, नाड़ी शुद्धि तीन माह से कुछ अधिक समय में हो जाती है। कायस्य कृस्ता कांति तथा यथेश दारुणम वायु अनलस्य प्रदीपनम नादादि व्यक्ति आरोग्यम, ये बताया था नाड़ी शुद्धि के चिन्ह। अब एक मिलते हैं आपको हठ सिद्धि के लक्षण, दोनों डिफरेंट हैं, बहुत हद तक वर्ड्स मिलेंगे सेम लेकिन हैं डिफरेंट, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ क्या बोला, वपु कृशत्वम, बात वही है, वहां पे क्या लिखा हुआ है, कायस्य कृस्ता, मतलब शरीर पतला हो जाता है ना, कायस्य कृस्ता शरीर पतला, वही बात यहाँ पे भी बोली ना, शरीर में हल्कापन या कृशत्व मतलब हल्का ही होता है ना, सॉरी कायस पतला ना, कृशत्व मतलब पतला होता है। वही बात है पश्चिमोत्तान आसन में आप देखेंगे ना, उदरम, उदरम कृशत्वम, उदरे कृशत्वम ना, पेट पतला होता है, तो कृशत्वम मतलब पतला होता है। तो वपु शरीर कृशत्वम, शरीर पतला होता है। और फिर वदने प्रसन्नता, और वहां क्या था, जैसे था ना कायस्य कृस्ता, फिर क्या था, कांति थी, कांति बोलिए या वदने प्रसन्नता बोलिए, एक ही बात है ना, चेहरे पे प्रसन्नता आ जाती है या कांति आ जाती है, ग्लो आ जाती है, बात एक ही है। तो वर्ड का सारा खेल है ना, जैसे जनयति जठराग्नि जठर प्रदीप्तम, सारा वर्ड का ही खेल है, तो आप वर्ड से फेमिलियर हो जाएं तो बेहतर है ना। ओके, आगे क्या बोला गया, नाद स्फुटत्वम, आपको विभिन्न नाद भी सुनाई देने लगेंगे। और वहीं पे, वहां पे भी था ना कायस्य क्रिस्ता, फिर कांति था, फिर यथेष्ट धारणम वायु अनलस्य प्रदीपनम, और लास्ट में था ना नादादि व्यक्ति। वही बात यहाँ पे बोल दिया गया, पहले बता दिया गया, वहां पे थोड़ा बाद में बताया गया, तो ध्यान रखिए ना, नादा नाद स्फुटत्वम ना, नाद सुनाई देने लगेगा आपको, अनाहत नाद सुनाई देगी। देखिए जब ये हठ सिद्धि की बात की जा रही है ना, तो ये मान लो आपकी निष्पत्ति अवस्था की ही बात की जा रही है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि इसके पहले ही केवल कुंभक बता दिया गया ना, तो ये मान लो ये जो स्थिति बताई गई है ये आपकी लास्ट में ना, मतलब केवल कुंभक हो गया या आप आरंभा घटा परिचय निष्पत्ति अवस्था तक जब पहुंच जाते हो ना, तो उस दौरान की भी ये हठ सिद्धि यही है ना, हठ सिद्धि क्या है, राजयोग, तो उसके ये लक्षण बताए जा रहे हैं। और पहले नाड़ी शुद्धि के जो थे, तो जो तीन साढ़े तीन तीन माह से कुछ अधिक समय में नाड़ी शुद्धि हुई थी, नाड़ी निर्मल हुई थी, वो उसके लक्षण थे। तो ध्यान से थोड़ा सा समझिएगा इस बात को। आगे क्या बोला गया, नयने सुनिर्मले, आपकी आंखों में चमक आ जाती है। एक बात ध्यान रखिए, यहाँ देखिए ये स्वर सौष्ठम लिखा हुआ है ना, स्वर में सौष्ठव, लेकिन आप ये वर्ड याद रखिएगा नाद स्फुटत्वम, ये स्वर सौष्ठव आपको श्वेताश्वतर उपनिषद में देखने को मिलेगा। तो ये वर्ड हिंदी वाला याद मत करना, नहीं तो थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे आप। आप नाद स्फुटत्वम ही याद रखिएगा। फिर नयने सुनिर्मल्य, आंखों में चमक आ जाती है। और आरोग्यता, मत्स्येंद्र आसन में देखते हैं ना एक लाभ, चंद्र स्थिर, चंद्र स्थिरत्वम ना, चंद्रमंडल स्थिर होता है। और वही बिंदु जय, मतलब उसको भी जय कर लिया ना, वो अब नीचे की ओर गमन ही नहीं करेगा, बिंदु जय हो गए, बिंदु जय हो गए। फिर क्या हो गई, नाड़ी विशुद्धि, आपकी नाड़ियां भी सारी शुद्ध हो गई, सारी नाड़ियां भी निर्मल हो गई। और ये हठ सिद्धि के लक्षण बताए गए हैं। और दोनों बात याद रखिएगा, चंद्र सॉरी नाड़ी शुद्धि के चिन्ह भी आपके सेकंड चैप्टर में है और हठ सिद्धि के लक्षण भी आपके सेकंड चैप्टर में है ना। मैं ऐसे इसी तरीके से पूछूंगा, पथ्य कारक जब ये खत्म हो जाएगा ना, तो आज के मैंने क्या पूछा, वन वर्ड क्वेश्चन पूछा, कल आपका सीक्वेंस पूछूंगा। अब जब ये पूरा HATHPRADIPIKA खत्म हो जाएगा तो मैं आपसे ऐसे पूछूंगा, नाड़ी शुद्धि के चिन्ह किस चैप्टर में है, अपथ्य कारक भोजन किस चैप्टर में है, बाधक तत्व किस चैप्टर में है, राइट, मुद्राओं की चर्चा किस चैप्टर में है। तो ऐसे करके मैं क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड चैप्टर खत्म हो जाता है, अब तृतीय उपदेश शुरू होता है। ये चैप्टर भी बहुत, इनफैक्ट पूरे चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है। आपको मैं फिर बोल देता हूँ, आप जा करके बार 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 वीडियोस को नहीं देखोगे तो फिर आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा चीज़ों को याद रखने में ना, बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, यकीन मानिए। अब आगे चलते हैं हम लोग।
अगले चैप्टर, तीसरे चैप्टर की ओर, तीसरे उपदेश की ओर। ये बात याद रखिएगा, यहाँ चैप्टर्स को उपदेश कहा गया ना, चैप्टर को उपदेश कहा गया। तो तीसरा उपदेश का नाम क्या था? मैंने बताया था, पहले में क्या था? आसन, दूसरे में कुंभक और तीसरे में मुद्रा। तो मुद्रा की चर्चा यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे क्या बोला गया, देखिए, स्वशैल वन धात्री नाम यथा आधारो हिनायक। तो शैल मतलब क्या हो गया? पर्वत ना, शैल पर्वत, वन जंगल। तो जिस प्रकार हम लोग जानते हैं ना, माइथोलॉजी में हम लोग पढ़ते हैं कि शेष नाग के ऊपर ही पृथ्वी का स्थान बताया गया ना, हम लोग माइथोलॉजी में पढ़ते हैं। तो उसी प्रकार कैसे बोला कि जो पर्वत को, वन को क्या करा है, धारण किए हुए है, यथा आधारो, जिसका आधार क्या है, हिनायक ना, वो शेषनाग है। सर्वेशाम योग तंत्रानाम, उसी प्रकार सभी तंत्रों का, तंत्र मैंने बताया था ना, जो भी चीज एनर्जी को रिलीज करने से संबंधित हो ना, ये तंत्र इसी बात पे विश्वास रखती है ना। तो तंत्र का आधार क्या है? कुंडलनी। तो मैं आपको क्वेश्चन क्या दूंगा, HATHPRADIPIKA के अनुसार तंत्रों का आधार किसे बताया गया है? गुरु को, प्राण को, कुंडलनी को या सुषुम्ना को? ऐसे करके दूंगा, तो ये याद रखिएगा कुंडलनी, ये डायरेक्ट लिखा है ना, तथा आधारो ही कुंडलनी, तंत्रों का आधार ही कुंडलनी को बोल दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसको जरूर याद रखिएगा ना। सर्वेशाम तंत्राणाम यथाधारो ही कुंडलनी। अब पहले भी मैंने बताया कि गुरु सबसे नेसेसरी है, बिना गुरु के कभी भी ये सिद्ध ही नहीं होगी। आप कितने भी अभ्यास कर लो, बिना गुरु के कभी भी आपकी हठ योग की प्राप्ति नहीं हो सकती है, ये बात आप मान करके चलो ना। तो क्या बोला गया, सुप्ता सोई हुई, गुरु प्रसादेन, गुरु के प्रसाद से, गुरु के कृपा से, सुप्ता ना सोई हुई गुरु के प्रसाद से, यदा जागृत कुंडलनी, जिस प्रकार कुंडलनी जागृत हो जाती है ना, जैसे गुरु के प्रसाद से जब कुंडलनी क्या हो जाती है, जागृत हो जाती है, तब क्या होती है, तदा सर्वाणी पद्मानि विद्यन्ते ग्रंथो अपि, तो सारी क्या होती है, पद्म, सारे षटचक्र जो हैं वो क्या होते हैं, खुल जाते हैं और सभी ग्रंथियों का भेदन भी हो जाता है। तो कुंडलनी जागी तो जाहिर सी बात है पद्म सारे खुल गए, रास्ते खुल गए, ग्रंथियां खुल गई, अब कुंडलनी का गमन होगा। तो यहाँ पे गुरु की महत्वता एक तरीके से बताई जा रही है ना। अब आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ वहां पे था ना शून्य पदवी, मैंने बताया शून्य पदवी आपकी सुषुम्ना की पर्यायवाची है। सुषुम्ना की पर्यायवाची में आपको ये देखने को मिलेगा। तो क्या बोला गया, प्राणस्य शून्य पदवी तथा राज पथायते। तो जब आपकी क्या होती है, प्राण सुषुम्ना में गमन हो जाती है ना, सुषुम्ना में गमन हो जाती है, तब वो क्या होती है, एक हाईवे, राजमार्ग के समान क्या होता है, फिर मतलब वो राजमार्ग की तरह काम करती है ना, वो रास्ता जो होता है, मैंने पहले ही बताया कि इसमें क्या होता है, ब्लॉकेज होती है ना, यहाँ पे मल भरी होती है, लेकिन जब एक बार प्राण का प्रवाह सुषुम्ना में हो जाता है उसके बाद ये बिल्कुल क्लीन हो जाती है। अब ये एकदम हाईवे की तरह हो गई कि अब जब इसमें कुंडलिनी गमन करेगी तो बहुत आराम से करेगी बिना किसी आलंबन के ना। फिर तदा चित्तम निरालंबन तदा कालस्य वंचनम, और फिर क्या होता है, वंचन एक्चुअली होता है छला जाना ना, जो वर्ड है ना। उसके बाद क्या होता है, जब आपकी कुंडलनी जागृत हो गई तो फिर आप काल को भी छल लोगे। काल को छल लेना मतलब आपको मृत्यु का भय भी दूर हो जाता है। मतलब मृत्यु के जन्म मरण से ना, मृत्यु के चक्र से ही दूर हो जाते हो। क्यों? इसको भी थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ। देखिए, आपको मृत्यु का भय क्यों होता है? जब तक आपकी श्वास चलेगी ना, तब तक आपकी मृत्यु की भय हो जाएगी। और अगर आपका चित्त, जो आपका मन है, जो आपकी चेतना है, जो आपकी चित्त है, वो निरालंब हो जाए, अगर वो किसी का आलंबन ही ना रहे, आपकी चित्त, आपकी श्वास ना चले वातम चलम चितम, तो ये चलेगा, तो इसमें क्या होता है, मरने का भय रहेगा ही रहेगा। लेकिन अगर आपकी केवल कुंभक हो जाए ना, और इसी को अभिनिवेश भी बोलते हैं हम लोग, आगे पढ़ेंगे इसको जल्दी ही, तो केवल कुंभक की स्थिति हो जाएगी तो वही अद्वैत भाव हो जाएगा। अद्वैत भाव हो जाएगा तो फिर जीना मरना का वो भय ही नहीं रहेगा ना, मतलब अलग सेंस में कह रहा है, आप इस प्रकार इसको समझो। हाँ, मृत्यु का भय ही खत्म हो जाएगा अगर आपकी केवल कुंभक लग गई, अगर आपकी कुंडलनी जागृत हो गई, मृत्यु का भय नहीं रहेगा ना। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके भी नाम आपको याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि इनमें से कौन सुषुम्ना की पर्यायवाची है और कौन नहीं है। तो बेहतर है आप इस श्लोक को याद कर लो। क्या बोल दिया गया? सुषुम्ना शून्य पदवी, जो अभी आपको यहाँ पे मिला था ना, शून्य पदवी, तो सुषुम्ना हो गई, शून्य पदवी हो गई, ब्रह्मरंध्र, महापथ, स्मशान, सांभवी और मध्य मार्ग, ये सात। तो पूछा ये भी जा सकता है कितनी पर्यायवाची है? सात। सुषुम्ना, शून्य पदवी, ब्रह्मरंध्र, महापथ, स्मशान, सांभवी और मध्य मार्ग ना, ये सारे सुषुम्ना के पर्यायवाची हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है आप सभी लोगों को। आगे चलते हैं। अब तस्मात् सर्व प्रयत्नेन, जब सारे प्रयत्न ना, सारे जो आप मेहनत कर रहे हैं, उससे क्या होता है, प्रबोध ये तुम ईश्वरीम। ये देखिए ईश्वरीम वही कुंडलिनी का ही अन्य नाम है ना, कुंडलिनी की भी पर्यायवाची आगे मिलेगी ना, दो तीन चीज की पर्यायवाची मिलेगी। एक सुषुम्ना की हो गई, अभी आपने देख लिया, एक आपको कुंडलिनी की पर्यायवाची मिलेगी और एक आपको राजयोग की या समाधि की पर्यायवाची मिलेगी, जिसमें ही आपको उन्मनी, मनोमनी, राजयोग ना ये मिलेगी। कुंडलिनी में ही आपको यही ईश्वरी दिखेगी और सुषुम्ना की पर्यायवाची अभी आपने देख ली ना। तो यहाँ पे क्या बोला गया, तस्मात् सर्व प्रयत्नेन प्रबोधयितुम ईश्वरीम ब्रह्म द्वार मुखे सुप्ता मुद्राभ्यासम समाचरेत। अब मुद्रा का अभ्यास क्यों करने के लिए कहा गया है कि जो ब्रह्म मुख, ब्रह्म द्वार ना, ये क्या है आपकी ब्रह्म द्वार बोलिए या ब्रह्म नाड़ी बोलिए या चित्रा नाड़ी बोलिए या वैष्णवी बोलिए, एक ही बात है। तो इसके मुख पे क्या है, जो सोई हुई सुप्ताम ना, सोई हुई बताया था अभी ऊपर, सोई हुई कुंडलनी जब क्या होती है, सॉरी सोई हुई जो कुंडली रहती है ना, वो क्या होती है? मुद्रा के अभ्यास से ये क्या होता है? जग जाती है ना। ब्रह्म द्वार मुखे सुप्ताम मुद्रा अभ्यासम समाचरित। मुद्रा का अभ्यास क्यों किया जाता है? इस कुंडलनी को जगाने के लिए, ताकि ये उस ब्रह्म नाड़ी में ट्रैवल कर सके ना। वही बात यहाँ पे बोला गया। क्या बोला? कि सुषुम्ना के मूल स्थान में सोई हुई कुंडलनी को जगाने के लिए पूर्ण प्रयास के साथ मुद्राओं का अभ्यास करना है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ऐसे बनेंगे, सुषुम्ना के मूल स्थान में सोई हुई कुंडलनी को जगाने के लिए पूर्ण प्रयास के साथ किसका अभ्यास करना है? कुंभक का, मुद्रा का, षटकर्म का या नादानुसंधान का? तो ये मुद्रा के लिए कहा गया है ना। ऐसी एक दो लाइन और भी आपको मिलेगी, तो ये याद रखिएगा। अब यहाँ मुद्राओं के नाम बोल दिए गए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी सीक्वेंस में याद रखें तो बेहतर है ना। क्या बोला? महामुद्रा महाबंधो महावेदस्य खेचरी उड्डियानम मूल बंधस ततो जालंधर विद करनी विप करनी विपरीताख्या वज्रोली शक्ति चालनम। एक बार मैं फिर से आपको यकीन दिला दे, आई मीन याद दिला देता हूँ। सबसे पहले आपने आसन देखा था, तो आसन को कैसे बताया था मैंने, याद रखने, सात चार और चार। सात क्यों? सात के विधि बताई गई है, लाभ नहीं बताया गया। चार आसन की विधि भी बताई गई है, लाभ भी बताया गया, जिसमें आपके मत्स्येंद्र आसन, पश्चिमोत्तानासन, मयूरासन और शवासन था। और ये चार जो लास्ट में, ये श्रेष्ठ आसन में सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन और भद्रासन। उसके बाद आपने षटकर्म देखा, षटकर्म में भी एक सीक्वेंस था, धौती, बस्तिस तथा नेति, त्राटक, नौली, कपालभाति। उसके बाद आपने कुंभक का सीक्वेंस देखा, क्या क्या था? सूर्यभेदी, उज्जाई, शीतकारी, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा और प्लाविनी, ये था ना। उसी प्रकार अब आप मुद्रा का सीक्वेंस देख रहे हैं तो आप इसको भी याद रखिएगा सीक्वेंस में ही, तो ज्यादा बेहतर होगा ना। तो मुद्रा सॉरी महामुद्रा, महाबंध, महावेदश्च खेचरी, उड्डियान मूल बंधस ततो जालंधर राबिद करनी विपरीताख्या वज्रोली शक्ति चालनम। अब अगले पहले मुद्रा की ओर चलते हैं। ओके, नहीं, इसके बारे में कुछ और बातें बता दी गई। क्या बोल दिया गया? इदम ही मुद्रा दशकम, ये दस मुद्राएं ना, ये दशकम दस मुद्राएं क्या है? जरा मरण नाशनम, ये बुढ़ापा, जरा मतलब बुढ़ापा हो गया, और मरण मृत्यु को, मरण मृत्यु हो गया ना, तो बुढ़ापा और मृत्यु को क्या करती है? नाश करती है। कौन? मुद्रा। फिर क्या बोला गया? आदिनाथोदितम ना, ये जो आदिनाथ के द्वारा बताई गई है, ये क्या है? दिव्य अष्टम, ये दिव्य अष्टम ऐश्वर्य प्रदायकम, ये दिव्य आठ प्रकार की ऐश्वर्य देने वाली है ना, अष्ट सिद्धियां जो आप पढ़ते हो, ये उसी की बात यहाँ पे की जा रही है ना। तो दिव्य अष्ट ऐश्वर्य प्रदायकम, तो ये किसका फल है? ये मुद्राओं का फल बताया गया ना, ठीक।
जैसे आसन का आपने देखा था ना, स्थिरता, आरोग्यता और लघुता, स्थैर्यम, आरोग्यम, लाघवम। उसी प्रकार यहाँ पे दिव्य अष्टम ऐश्वर्य प्रदायकम, ये मुद्रा का फल है ना, कंप्लीट मुद्रा का लाभ है, जैसे ये कंप्लीट आसन का लाभ था। अब आगे क्या बोला गया, वल्लभम सर्व सिद्धानाम दुर्लभम मरुता अपि, और इसीलिए ये सभी सिद्धों के द्वारा इसको पूजनीय दुर्लभ मतलब माना गया है, सभी प्रकार की इसे सिद्धियां मिल जाती है, इसीलिए इसका अभ्यास करने के लिए बोला गया है, क्योंकि ये देवताओं के लिए भी दुर्लभ है, मतलब देवताओं को भी बहुत दुर्लभ मतलब मुश्किल से प्राप्त होता है ना, जो चीज़ बहुत आसानी से नहीं मिलती है या जो चीज़ बहुत मेहनत करके मिलती है उसको हम लोग दुर्लभ बोलते हैं ना, या बहुत हद तक इम्पॉसिबल भी वो हो जाता है ना। ओके, अब एक वर्ड आपने देखा था हाट कपेट कम ना, हाट कपेट कम, वो क्या था, सोने की पिटारी, ये त्राटक के लिए कहा गया था। उसी प्रकार एक वर्ड यहाँ पे रत्न कंडरम, ये है क्या, ये सोने की पिटारी, बात एक ही है ना, रत, सॉरी रत्न की पिटारी, वो क्या था, सोने की पिटारी। तो रत्न कंडरम, रत्न की पिटारी, तो ये किसके लिए बोला गया, ये पूरे मुद्राओं के लिए बोला गया ना, पूरे मुद्राओं के लिए। आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा रत्न कंडरम किसके लिए यूज किया गया, कंडरम, और ऑप्शन में आपके त्राटक भी रहेंगे और आपके मुद्रा भी रहेंगी, तो आप मुद्रा के लिए जाओगे, ध्यान रखिएगा, आप त्राटक मत जाइएगा। त्राटक के लिए हाट कपेट कम, सारा का सारा वर्ड खेल का ही है ना, मैंने आपको दिखा दिया था, सर्वसिद्धि प्रदायका सिद्धिदायका, एक ही बात है, लेकिन वर्ड का खेल है। जनयति जठराग्नि जठर प्रदीप्तम उदयम जठरा जठ जठरा उदयम जठरानल से ना, वर्ड एक ही मीनिंग सेम है, सारा वर्ड का खेल है, तो ध्यान रखिए ऐसी ऐसी बातों का। अब आगे क्या बोला गया, कश्चित नैव वक्तव्यम कुल स्त्री सुरतम यथा। तो जिस प्रकार आप कुलंगनाओं के संगम की चर्चा ना, कोई अपने सेक्स लाइफ को किसी से डिस्कस नहीं करता है ना, कोई कुलंगना अपनी सेक्स लाइफ को डिस्कस नहीं करती है, उसी प्रकार इस मुद्राओं को गोपनीय रखना है। पहले भी मैंने बताया कि हठ योग, पहले तो हठ योग के लिए बोल दिया गया ना, भवेद वीरवती गुप्ता निर्वीर्यातु प्रकाशिता ना, गुप्त रखोगे तो ये वीरवती होगी, प्रकाशित करोगे तो फलहीन हो जाएगी। आप हठ योग में भी ये बातें देखे थे, स्टार्टिंग में भी, अपने षटकर्म में भी ये बातें देखी, आपने मुद्रा में भी देखी, तो पूरी की पूरी हठ योग जो है वो गोपनीय ही है। तो ये बात हर जगह आपको देखने को मिलेगी ना कि इसको क्या करना है, गोपनीय रखना है। आगे बढ़ते, अब महामुद्रा के लिए बोल दिया गया, थोड़ा सा मैं इसको समझा देता हूँ यहाँ पे क्या बोला गया, वैसे हम लोग इसको बाद में प्रैक्टिकल क्लास में देख लेंगे। क्या बोला गया, महामुद्रा। तो इसके लिए क्या बोला, पाद मूलेन, पाद का मूल, पैर का मूल, पैर का मूल क्या हो गई, एड़ी को बोल देंगे ना, पाद मूलेन, पाद मूमेल मूलेन वामेन योनि संपीड्य दक्षिणम। तो क्या ये यहाँ तक ना योनि, यहाँ से अलग ये लाइन शुरू हो जाती है। तो पैर का मूल क्या करना है, वाम, वाम पैर के मूल को कहाँ लगाना है, योनि स्थान में लगाना है। और फिर संपीड्य दक्षिणम तो दाएँ पैर को क्या करना है? सीधा कर लेना है ना? सॉरी, संपीड्य दक्षिणम प्रसारितम पदम कृत्वा, ये यहाँ से मिला करके पढ़िएगा ना। तो प्रसारितम पदम कृत्वा, पैर को क्या करेंगे? सीधा कर लेंगे। कौन से पैर को? दक्षिणम पैर को। और संपीड्य उसको पकड़ेंगे। कराभ्याम कराभ्याम मतलब हाथों से ना, कराभ्याम द्विवचन है तो कर मतलब हाथ हो गया। तो दोनों हाथों से क्या करेंगे? उसको पकड़ेंगे। धारिये दृढ़ दृढ़ता से पकड़ेंगे। और फिर कंठे बंधम समारोप्य धारिये वायुम ऊर्ध्वत। और यहाँ पे क्या करना है? कंठ संकोचन मतलब आपको जालंधर, कंठ संकोचन दिख जाए, कंठ बंद दिख जाए, हनु हृदय प्रदेश को में लगाने को बोल दिया जाए, सभी के सब जालंधर बंद को ही रिप्रेजेंट करते हैं ना। तो फिर क्या बोल दिया गया? जालंधर बंद करके धारियेद धारियेद वायु ऊर्ध्वत। इनडायरेक्टली यहाँ पे मूल बंद भी करने के लिए कहा जा रहा है ना। वायु को ऊपर की ओर कैसे ले जाएँगे? ये मूल बंद लगाने के लिए कह रहा है इनडायरेक्टली आप समझ सकते हो। मतलब जालंधर बंद भी लग गई और मूल बंद भी इनडायरेक्टली ना, वायु वायु ऊर्ध्वम कैसे होगा? जब आप अपान को ऊपर ले जाओगे तो मूल बंद भी लगाना है। आगे क्या बोला? यथा दंड हत सर्पो, जैसे आप क्या करते हो, दंड के हाथ से, दंड का से मारते हैं ना सर्पो तो क्या हो जाता है, दंडाकार प्रजायते, वो दंडा के समान हो जाता है, दंड के आकार का हो जाता है। उसी प्रकार ऋज्वीभूता यथाशक्ति कुंडली सहसा भवेत। उसी प्रकार जब आप मुद्रा का अभ्यास करते हो, महामुद्रा का अभ्यास करते हैं, तो उसके अभ्यास से क्या हो जाती है, शक्ति। शक्ति बताया था ना अभी, कुंडलनी का ही अन्य नाम है ना, तो शक्ति कुंडलनी, कुंडलनी शक्ति क्या हो जाती है, सहसा भवे, सीधी हो जाती है। जैसे सांप सीधा हो जाता है ना, उसी प्रकार महामुद्रा के अभ्यास से कुंडलनी सीधी हो जाती है। इन, इसका मतलब कुंडलनी सुषुम्ना में गमन करने के लिए रेडी हो जाती है। और जब सुषुम्ना गमन करने लगेगी, जब कुंडलनी ब्रह्मनाड़ी में गमन करने लगेगी, तब क्या उस दौरान होती है, केवल कुंभक मैंने बताया था, वही बातें यहाँ श्लोक में कह रही है। क्या, तदा मतलब तब क्या हो जाता है, कब, जब कुंडलनी ऊपर की ओर गमन करने के लिए या गमन करने लगती है, तब क्या होती है, तदा सा मरणावस्था जायते द्वि पुटाश्रया। फिर क्या होती है, केवल कुंभक लग जाती है। और केवल कुंभक मतलब जो दोनों नासिका में द्विपुटा, दोनों नासिका छिद्रों में जो श्वास क्रियाशील थी वो रुक जाती है, मतलब केवल कुंभक की स्थिति उस दौरान होती है। उसी बातों को घुमा करके कहा जा रहा है ना, क्या बोल दिया गया, इसके फलस्वरूप, किसके फलस्वरूप, जब कुंडलनी क्या होती है, ऊपर की ओर गमन करती है ना, सीधा होकर, उसी प्रकार कुंडलनी सीधा जागृत हो जाती है। तो इसके फलस्वरूप कुंडलनी जागृत का ये आ, फल बताया गया है ना।
तो इसके फलस्वरूप क्या होता है, दोनों नासापुटों में, नासापुटों से संबंधित क्रियाशीलता, मतलब जो ईड़ा पिंगला में प्राण चल रहा था वो रुक जाती है, समाप्त हो जाती है, क्योंकि उस दौरान केवल कुंभक लग जाती है। ये बात पहले भी डिस्कस कर लिया हम लोगों ने। और फिर क्या करना है, देखिए इनिशियली क्या बोल दिया गया था, जालंधर बंद, ध्यान रखिए ना, जालंधर बंद। और यहाँ पे श्वास नहीं बताया गया था, लेकिन हम लोग जानते हैं जालंधर बंद कब करेंगे, पूरा कांते, मतलब श्वास ऑलरेडी लिया जा चुका था शुरू में ही जब आप जालंधर बंद लगाए थे। और फिर क्या किया गया, ततः शनैः शनैः रेव रेचयेन तु वेगत, और फिर जो आपने पहले श्वास लिया था, पूरक किया था, जालंधर बंद लगाया था, अब उसके बाद धीरे धीरे श्वास को छोड़ना है, रेचयेन न तु वेगत, धीरे धीरे ही छोड़ना है, वेग से नहीं छोड़ेंगे। और इसी को महासिद्धों ने क्या बोल दिया, महामुद्रा बोल दिया ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा। अब इसके कुछ फल की बात की जाती है जो कि अक्सर पूछे जाते हैं। तो इसका फल क्या बोला गया, महाक्लेशादयो, तो इससे महाक्लेश आदि क्या होते हैं, दोष क्षीयन्ते, दूर होते हैं, मरणादय मतलब मृत्यु का भय भी दूर हो जाता है। मृत्यु का भय कैसे दूर होता है, इसको पहले ही बता दिया। कुंडलिनी जागृत हो गई मतलब आपको राजयोग की प्राप्ति हो गई, आपको समाधि की स्थिति हो गई, आपको अद्वैत की प्राप्ति हो गई। तो जब अद्वैत की प्राप्ति हो गई, आपके अंदर करुणा भाव आ गया, तो मरना अवस्था, मरने का भय तो खत्म हो ही जाएगा ना फिर, क्योंकि आपको पता चल गया कि ये सब मोह माया है ना, तो फिर मृत्यु का भय कैसा। वही बात यहाँ बोली गई ना, क्षीयन्ते मरणादय महामुद्रा तो तेनैव तेनैव वदन्ति विबुधोम उत्तमा। और इसी को विद्वान लोग महामुद्रा कहते हैं ना, इसी को जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया उसी को महामुद्रा कहा गया है। आगे देखते हैं क्या बोल दिया। अब देखिए, चंद्रांगे तु संभ्यस्य सूर्यांगे पुनरभ्यसेत। तो आपने क्या किया, पहले लेफ्ट साइड से किया था, अब आप उसको राइट साइड से करेंगे और इससे क्या होगा, यावत तुल्या भवेत संख्या ना, तुल्या मतलब हो गया तराजू। तो जैसे तराजू बैलेंस होती है ना संख्या में, उसी प्रकार ये भी बैलेंस हो जाएगी। मतलब एक इधर से किया, राइट पैर को फोल्ड करके किया, अब उसी को लेफ्ट पैर से करेंगे, तो ये क्या संख्या बैलेंस हो जाएगी, इवन नंबर हो जाएगा। और ततो मुद्रा विसर्जयेत, उसके बाद फिर महामुद्रा का अभ्यास बंद करना है, ऑड नंबर में नहीं इवन नंबर में प्रैक्टिस को खत्म करेंगे ना। अब इसका फल और क्या बोल गया, पहले तो महाक्लेश, देखिए यहाँ पे ये महाक्लेश तो हो ही गया, उसके अलावा क्या बोल दिया गया, नौही पथ्यम अपथ्यम। तो यहाँ पे भी अगर आप अपथ्य भोजन भी खा लो तो वो भी क्या हो जाता है, रसा सर्वे अपि नीरसा, वो भी नीरस हो जाता है, वो भी बहुत सहज पच जाता है। और क्या बोल दिया गया, अपि भुक्तम विषम घोरम, अगर आप घोर विष भी पी लेते हो, खा लेते हो, तो पीयूषम इव जीर्यति, तो वो भी अमृत के समान हो जाता है। तो विष का जिक्र अब दो जगह हो गया, एक आपके महामुद्रा और उससे पहले कहा था, एक बार कोई भी माइक अनम्यूट करके बता दें।
कोई भी बोल दे। शीतली में था ना? शीतली में हाँ मयूर आसन में भी आप इनडायरेक्टली कह सकते हो ना, जारियत कालकूटम, वो भी भयानक विष की ही बात करता है।
शीतली में भी था, मयूर आसन में भी था ना? हम्म, कालकूट।
लेकिन यहाँ पे क्लियर कट लिखा हुआ है तो ये ध्यान रखिएगा ना, यहाँ पे क्लियर कट विषानी विषानी दोनों जगह लिखा है ना, यहाँ पे विष और वहाँ पे विषानी शीतली और महामुद्रा मयूरासन में जारियत कालकूटम तो थोड़ा सा सतर्क रहिएगा वर्ड से। अब आगे क्या बोल दिया गया, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट ना, एक एक जो क्विज मैं कराऊँगा ना, जैसे मैं एक क्वेश्चन आज दिया था ना, काशवास प्लीह कुष्ठ कफ रोगांश विंशति, उसी प्रकार मैं आपको ऐसे दूँगा, नाड़ी जलोदर धातुगत दोष विनाशनम, किसका फल बताया गया है, किस वहाँ पे कुछ भी दे सकता हूँ मैं ना, मुद्रा भी दे सकता हूँ, षटकर्म भी दे सकता हूँ, आपके कुंभक भी मैं दे सकता हूँ, ये बात ध्यान रखिएगा। उसी प्रकार ये श्लोक यहाँ पे क्या बोल दिया, क्षय कुष्ठ गुदावर्त गुल्म अजीर्ण पुरोगमा, ये इस बार का पेपर उठा करके देखेंगे ना जो 18 जून को हुआ था, इसमें दो क्वेश्चन आ गए थे इसी से, टेक्स्ट अलग अलग था, राइट, टेक्स्ट अलग अलग था, लेकिन आंसर दोनों के यही थे ना, महामुद्रा का ही फल बताया गया था, अलग अलग तरीके से बोल दिया गया था। तो पेपर जाकर के देखिएगा मिल जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, यही उठा करके दूँगा, छह कुष्ठ गुदावर्त गुल्म अजीर्ण पुरोगमा, किसका लाभ बताया गया, तो ये आपके महामुद्रा का लाभ बताया गया। अब ये है क्या, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये क्या बोल दिया है, छह, छह किसको बोलते हैं, टीबी, तपेदिक ना, छह टीबी बोल देते हैं। कुष्ठ स्किन डिजीज को हम लोग जानते हैं, गुदावर्त ना आपके एनस से संबंधित जो भी बीमारी है ना उसको ठीक करेगा। फिर क्या बोल दिया गया, गुल्म आपकी पेट में संबंधित जो भी गड़बड़ी होगी उसको करेगा। और अजीर्ण ना इंडाइजेशन बोल लेते हैं, या पुराना गंभीर बीमारी भी इसको बोल लेते हैं ना, अजीर्ण इंडाइजेशन वगैरह हो गई। तो ये क्या हो, इससे संबंधित जो भी हो गया पुरोगमा, ये सबको क्या करेगा, वो खत्म करता है। और तस्य दोषा क्षयम यान्ति महामुद्रा तु अभ्यसित, और इसलिए इन सारे दोषों का क्षय करने के लिए ही महामुद्रा का अभ्यास करने के लिए कहा गया है ना। तो ध्यान रखिएगा, ऐसे ऐसे श्लोक बहुत सारे हैं और उतने भी नहीं है ना, दस दस श्लोक मैं बोलूंगा कि दस श्लोक ऐसे लाभ वाले आप जरूर याद रखिएगा, जैसे शीतली का हो गया, आ, आपके या महामुद्रा के हो गए ना, महामुद्रा का हो गया, धोती का हो गया, बस्ती का हो गया। तो कुछ कुछ श्लोक तो आपको याद करना ही पड़ेगा, इसका कोई उपाय नहीं। समझाने के लिए आप मुझसे पूछ लो, मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन एटलीस्ट याद तो करना पड़ेगा ना। जैसे आपने कैसे योग चित्त वृत्ति निरोध याद किया ना, उसी प्रकार इसको भी याद कर लीजिए धीरे धीरे, एक दिन में तो याद करना ही नहीं है। अब कथित महामुद्रा, और इसी को महामुद्रा बोल दिया गया, और ये क्या है, महासिद्धि सिद्धि करी निर्नाम, और ये महासिद्धि देने वाली है। तो पहले तो बता ही दिया गया था कि महा अष्ट ऐश्वर्य प्रदायनी ना, अष्ट दिव्य ऐश्वर्य देती है, वही बात को अलग अलग घुमा घुमा करके बोलेगा, और इसको गोपनीय रखना है, ये तो सारे अभ्यासों के लिए। प्रयत्न न दे आयस्य कश्चित ना, ये किसी को नहीं बताना, ये गोपनीय रखना है। तो ये वैसे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक ये लाभ छह कुष्ठ गुदावर्त गुल्मजीर्ण पुरोगमा, उसके पहले हम लोगों ने महाक्लेश देखा, और उसके बाद न ही पथ्यम अपथ्यम ना, और भुक्तम विषम घोर तो ये तीन चार लाभ याद रख लीजिएगा। क्या एक महाक्लेश बता दिया? महाक्लेश आपके महामुद्रा से ध्यान रखिएगा, महाबंध और महामूल बंध महावेद से नहीं है, महाक्लेश आपके महामुद्रा से। उसके बाद विष को नष्ट करता है, राइट, विष को नष्ट करता है। और छह कुष्ठ गुदावर्त गुलमजीर्ण पुरोगमा, इसको याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ना। ये तीन लाभ बहुत इंपॉर्टेंट। आइए एक और अब
पुरोगमा क्या होता है?
उसको ठीक करता है, या जो भी पुराने रोग है ना, या किसी अन्य कारण से भी अगर कोई रोग हो गए तो उसको भी क्या कर देता है, तस्य दोषा क्षयम, इन सारे दोषों को क्षय कर देता है, नष्ट कर देता है ना। जो भी बहुत सारे कारण होते हैं ना इन सब की वजह से, जो पहले बता दिया ना, क्षय कुष्ठ, कुष्ठ के भी बहुत कारण होगा, गुल्म का भी, अजीर्ण का भी, इन सारे के पुरोगमा, इन सब के कुछ कारण हो गए ना, उन सबको नष्ट कर देता है। ओके, एक और अभ्यास देख लेते हैं, आ, या इसको आज यहीं तक रखते हैं ना, क्योंकि महाबंध का महावेद से थोड़ा सा रिलेशन है ना। कल आप मान करके चलो कि आपका ये खत्म हो जाएगा मुद्रा प्रकरण ना, देखता हूँ, श्योर नहीं है हो सकता, क्योंकि मुद्रा बहुत बड़ा है, तो ये मुद्रा कल नहीं होगा तो परसों तो पक्का ही हो जाएगा। और मुद्रा के बाद नादानुसंधान ना, नादानुसंधान वाले चैप्टर में भी मान के चलो दो दिन होगा, और उसके बाद हम लोग बहुत सारा मान के चलो आप सत्तर से अस्सी क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। जो जो आज पूछा था उसका वीडियो आप जा करके देखना, जो लोग मिस कर दिए आज का साढ़े सात बजे वाला क्लास बहुत इंपॉर्टेंट था। मैंने अभी तक जितने चीज़ों आपको पढ़ाया ना, आ जाइए सामने आ सकते हैं तो, जितनी चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई अभी तक, आसन पढ़ाया उसके क्वेश्चन थे, कुंभक पढ़ाया उसके क्वेश्चन थे, उसमें केवल क्वेश्चन है। अगर आप थियोरी नहीं पढ़े होंगे तो क्वेश्चन को मत करना, मैं फिर बोल देता हूँ। अगर आप वीडियोस को देखे होंगे तभी जाकर के क्वेश्चन को करना, नहीं तो आप डिमोटिवेट हो जाओगे, पक्का से हो जाओगे, यकीन मानो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको कोई नहीं कराता है और आपने ऐसे क्वेश्चन पहले कभी देखे भी नहीं होंगे। मैं उनकी बात नहीं करूंगा जो मुझसे एक जुलाई से पहले मिल चुके हैं, वो फेमिलियर होंगे, लेकिन अगर आप मुझसे एक जुलाई से मिलना शुरू किए हो तो आप वैसे क्वेश्चन पहले नहीं देखे होंगे, और इसलिए मैं कहूँगा आप जाकर के वीडियोस देखना, प्रॉपर वीडियोस में जो जो बातें मैंने वो बताई है उसका ध्यान रखना, फिर जाकर के आप क्विज वाला वीडियो देखना, और नहीं तो आपको लगेगा कि मुझसे तो कुछ नहीं समझ में आ रहा है, ये कैसे होगा ना, इस तरह का तो कभी मैंने अप्रोच ही नहीं की, इसके वजह से फिर आप नेगेटिविटी आपके उसमें आने लग जाएगी ना, फिर आपका मोटिवेशन कम हो जाएगा। तो वीडियोस देखना, फिर जाकर के क्वेश्चन को, और हो सकता है भरोसा नहीं है तो पहले आप क्वेश्चन ही देख लेना ताकि आपको रियलिटी से भी फेस टू फेस हो जाए, क्योंकि ये तो पहला क्विज था आज आपका। अगेन कल आपका फिर क्वेश्चन होगा, तो मैं आपको पहले हिंट कर दिया मैं क्या क्वेश्चन करूंगा कल आपसे। आपके जो प्राणायाम को गलत तरीके से करने से रोग उत्पन्न होते हैं उसके सीक्वेंस रहेंगे, जो आपको अपथ्य कारक है उसका सीक्वेंस आता है, आपने प्रीवियस ईयर देखा होगा, पथ्य कारक सीक्वेंस है उसके सीक्वेंस आते हैं।
सिद्ध योगियों के नाम आप देख लेना ज़रूर। हाँ थोड़ा ज़्यादा मैं आपको दे रहा हूँ टास्क होमवर्क, लेकिन एक्चुअली करना पड़ेगा। और अगर आपको एक और दिन चाहिए तो वो भी बता दो, एक और दिन चाहिए तो हैंड रेज कर लो आप। कितने लोगों को लगता है एक और दिन चाहिए? हाँ यहाँ पे देता है, किसी को नहीं, सब लोग रेडी हो? ओके, एक बार मैं क्यू को खोल लेता हूँ, कितने लोग हैंड रेज कर रहे हैं इस बात में। ओनली वन, बाकी सब लोग प्रिपेयर हैं क्या? आ, एक दो तीन चार पाँच, अब हाथ उठने लग गए लगता है, छः सात, ओके ठीक है। चलिए मैं आपको एक और दिन दूंगा, लेकिन दिन बढ़ेगा तो वो <laughs> सिलेबस भी बढ़ जाएगा। <laughs> ये नहीं सोचना है, दिन बढ़ेगा तो सिलेबस भी बढ़ जाएगा, क्या पता परसों हो तो वो मुद्राएं भी साथ आ जाएंगी। तो दिन में देखो, मैं ये मान करके चल रहा हूँ कि आप पूरा का पूरा योग को समर्पित हो ना, तो दिन में आप एक दो घंटे निकालोगे तभी आपका ये होगा। आप लोग HATHPRADIPIKA को बहुत लाइटली लिए हैं आज तक, मुझे पूरा भरोसा है। आपने केवल इधर से उठाया, हाँ पंद्रह आसन है, चलो ये ये आसन है, अच्छा दस मुद्राएं ये ये है, उसका लाभ, अच्छा इसमें ये बीस प्रकार के कफ दोष दूर होते हैं, अच्छा इससे कफ दोष होता है, अच्छा इससे दिव्य दृष्टि, आपने ये अप्रोच रखी है इसलिए आपको थोड़ा दिक्कत होगा ना। लेकिन जब आप इस अप्रोच से चलोगे, जो अप्रोच से मैं आपको लेकर के जा रहा हूँ ना, आपको कहीं रुकावट नहीं आएगी ना, कहीं भी नहीं आएगी, यकीन मानो। आप जाकर के उस वीडियोस को देखना, जो लोग क्विज में थे ना, मुझे लगता है दस बारह लोग थे ना, बाकी जो लोग नहीं थे उन क्वेश्चंस को देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा, राइट। और थोड़ा कॉन्फिडेंट फील करोगे अपने आप को जब आप वैसे क्वेश्चंस को करने में सक्षम रहेंगे ना। आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, फिर मिलते हैं कल। कल तो क्विज नहीं है, लेकिन साढ़े सात बजे मिलेंगे। क्यों मिलेंगे थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर देता हूँ। वैसे लोग ज़रूर आ जाना जिनको रिवाइज कुछ करना रहता है ना, मैं बता दूंगा कि देखो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना। तो साढ़े सात बजे वैसे लोग जुड़ जाएं। वैसे आप सात बजे भी चेक करोगे ना, तो अगर किसी दिन लेट से होगा क्लास तो मैं एक वहाँ पे पीपीटी लगा देता हूँ कि क्लास साढ़े सात बजे है, तो आप चेक कर लेना। अदरवाइज आप TELEGRAM GROUP ना, TELEGRAM GROUP मिल गया सभी को? कोई है जिसको टेली, एक बार हैंड मैं कर देता हूँ लोअर हैंड, TELEGRAM GROUP मिल गया सभी को? जिनको नहीं मिला आप व्हाट्सएप ग्रुप, व्हाट्सएप कर देना मुझे कि सर टेलीग्राम का लिंक भेज दीजिए, क्योंकि क्लास की अपडेट ना ये आ, जिन लोगों ने इनरोल कर लिया है उनको तो मैं पर्सनली उन ग्रुप में भेज देता हूँ, राइट, उनको मिल जाती है। लेकिन वैसे लोग जो अभी भी डेमो ले रहे हैं, और ये बुरा नहीं है, कोई बात नहीं, आप आराम से करो, तो उनको मैं टेलीग्राम के माध्यम से वो अपडेट दूंगा ना, तो आपको पता चल जाएगा कि आज सात बजे क्लास है, ये साढ़े सात, आठ बजे वाला तो फिक्स है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, हाँ आठ बजे वाला फिक्स है। और अगर कोई ऐसा है जो ऑलरेडी पेमेंट कर दिया है, अगर आप उस ग्रुप में नहीं जुड़े हो तो वो मुझे ज़रूर मैसेज कर देना ना, हो सकता है मेरे ध्यान से निकल गया, लेकिन मुझे लगता है जितने लोगों ने किया ना, मैंने आप लोगों को ऐड कर दिया। अगर कोई है यहाँ पे जो पेमेंट कर दिया लेकिन आप उस ग्रुप में नहीं जुड़े हो ना, UGC NET YOGA 2024 DECEMBER, तो मैं आपको ऐड कर दूंगा। आप पक्का से मुझे मैसेज कर देना। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ सभी को मैंने ऐड कर दिया। TELEGRAM GROUP में नहीं जुड़े हो तो उसके रिगार्डिंग भी मुझे व्हाट्सएप कर देना, और मैं मान करके चल रहा हूँ मेरा नंबर आप सभी के पास है ना। मिलते हैं कल साढ़े सात बजे। हरिओम, आप सभी को शुभ रात्रि।
Hariom sir.
Hariom.
Hari
Hariom sir. Sir. Hariom.
Hariom.
Hari Om Hari Om Hari Om sir.
Hariom.
Hari Om.